बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम कैसी हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगी। आज हम बनाएंगे 14 अगस्त के लिए ट्राउज़र की कटिंग में से निकले हुए पीसेस के साथ तीन से चार साल की बच्ची की ए लाइन पैनल शर्ट। तो फिर चलिए शुरू कर लेते हैं कि हमने लेफ़्ट ओवर पीसेस के साथ ये शर्ट कैसे बनाई है। तो ट्राउज़र की कटिंग में से निकले हुए हमारे पास ये वाले पीसेस हैं, ये डबल हैं जबकि ये सिंगल हैं, यानी टोटल पीसेस ये सिक्स हैं। डबल पीसेस को हम साइड पैनल्स के लिए यूज़ करेंगे। इस तरीके से हमने पहले तो तमाम पीसेस को सेट करके रख लेना है, कोई भी पीस आगे या पीछे ना हो। शर्ट की लेंथ मैं रखूँगी 21 इंच और यहाँ से जो एक्स्ट्रा हिस्सा है इसको हम कट कर देंगे। ये पीस जो हमने साइड पर रखा था इसे हम शर्ट के फ्रंट और बैक के सेंटर पैनल के लिए यूज़ करेंगे। पहले हम शर्ट की बैक साइड का सेंटर पैनल कटिंग करेंगे। अपनी शर्ट की चौड़ाई पूरी करने के लिए पहले तो हम यहाँ से इतना सा हिस्सा कटिंग कर देंगे इस तरीके से। अब देखें हमारे पास सेंटर की ये वाली चौड़ाई है। अब यहाँ से एक्स्ट्रा हिस्सा कट कर देंगे। सेंटर पैनल की लेंथ भी हम साइड पैनल के बराबर ही रखेंगे ऐसे, और यहाँ से कट कर लेंगे। तो जी हमने बैक साइड तो कटिंग कर ली है। फ्रंट साइड के लिए हमारे पास सिर्फ ये पीस बचा है। तो पहले तो हमने इसको ऐसे सीधा कर लेना है। अब हम लेंथ पूरी करने के लिए इसमें जॉइंट लगाएंगे। देखें इस तरीके से हमने जॉइंट के लिए पीस कट कर लेना है। ये देखें इस तरीके से। अब हम फ्रंट और बैक को ऐसे फोल्ड करेंगे। यहाँ से मैं रखूँगी 5.5 इंच। ये वाला निशान भी हम 5.5 इंच पर लगाएंगे। फिटिंग के लिए हम निशान लगाएंगे 8 इंच पर। आर्म होल के लिए हम 6 इंच पर निशान लगाएंगे ऐसे। अब ये निशान मिलाकर सीधे कर लेंगे यहाँ से ऐसे।
अब एक निशान हम 3.5 इंच पर लगाएंगे ऐसे। यहाँ से फिटिंग आप अपनी बेबी की शर्ट के मुताबिक रख लें, क्योंकि कुछ बच्चे हेल्दी होते हैं, कुछ वीक होते हैं। नीचे से हम शर्ट को ए लाइन शेप में रखेंगे तो इस तरीके से निशान लगाएंगे। अब हम कटिंग करेंगे। जी, तो हमने कटिंग कर ली है। अब हमने स्लीव्स की कटिंग करनी है। उसके लिए हमारे पास ये वाले पीसीज हैं। इन पीसीस को हम जॉइंट लगाकर स्लीव्स तैयार करेंगे, जो कि मैं आगे चलकर आपको दिखाऊंगी कि किस तरीके से हमने स्लीव्स तैयार की हैं। अब हम इस स्टिचिंग का स्टार्ट करते हैं। तमाम जॉइंट्स में हम डिज़ाइनिंग के लिए सीढ़ी लेस यूज़ करेंगे। आप किसी भी किस्म की जॉइंट लेस यूज़ कर लें। सबसे पहले हम सीढ़ी लेस के साथ फ्रंट सेंटर पैनल तैयार करेंगे इस तरीके से। ये देखें, हमने फ्रंट सेंटर पैनल तैयार कर लिया है और सीढ़ी लेस के साथ ये जॉइंट लगा लिया है। अब हम फ्रंट और बैक की लेंथ बराबर कर लेंगे। यहाँ से जो भी एक्स्ट्रा हिस्सा है कट कर देंगे ऐसे। अगर आप बच्चों को 14 अगस्त के ड्रेसेस तैयार करने के लिए डिज़ाइन आइडियाज़ के लिए वीडियोस देखना चाहती हैं तो इसके लिए ऊपर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। आपको 14 अगस्त की मुनासबत से ड्रेस डिज़ाइन आइडियाज़ के लिए वीडियोस मिल जाएंगी। क्योंकि मैं अपने चैनल पर कटिंग या स्टिचिंग के अलावा डिज़ाइन आइडियाज़ के लिए वीडियोस शेयर करती रहती हूँ। अब हम नेक की कटिंग करेंगे। इसके लिए नेक की विड्थ हम रखेंगे 2 इंच, ठीक है, और डीप रखेंगे 3.5 इंच। ये 3 से 4 साल के नॉर्मल बच्चों के नेक का साइज़ है। ऐसे हम राउंड शेप बना लेंगे। नेक की कटिंग से पहले हम इस कमेंट का जवाब देंगे जिसमें 3 साल की बच्ची के वी नेक का साइज़ पूछा गया है। वैसे तो उम्र के हिसाब से बच्चों की हाइट और सेहत डिफरेंट होती है, इसीलिए उनके ड्रेसेस का साइज़ भी डिफरेंट होता है। लेकिन 3 साल की नॉर्मल सी बच्चियों के लिए वी नेक का ये साइज़ बिल्कुल परफेक्ट है।
ये देखें, इसकी चौड़ाई है 4.5 इंच। 4.5 इंच ही हमने डीप रखा है। हेल्दी बेबी के लिए हम विड्थ ज़्यादा कर देंगे, जबकि डीप इतना ही रखेंगे, क्योंकि छोटी बच्चियों को डीप नेक पहने हुए अच्छे नहीं लगते। ठीक है, यकीनन आपको मेरी बात समझ आ गई होगी। अब हम नेक की कटिंग करेंगे। प्लेकेट के लिए हम सेंटर में कट लगाएंगे ऐसे। यहाँ पर एक छोटा सा कट लगा लेंगे। ये देखें, इस तरीके से हमने प्लेकेट भी तैयार कर ली है। शर्ट को सिलाई का मार्जिन रखते हुए प्लेकेट के अंदर इस तरीके से रखेंगे और सिलाई लगाकर हम प्लेकेट तैयार कर लेंगे। जी, तो हमने प्लेकेट तैयार कर ली है। अब हम शर्ट की बैक साइड लेंगे, इसको ऐसे फोल्ड करेंगे और बैक नेक की कटिंग करेंगे इस तरीके से। अब हम फ्रंट और बैक को ज्वाइंट कर देंगे यहाँ से। ठीक है जी, हमने फ्रंट और बैक को ज्वाइंट कर दिया है इस तरीके से, और साइड पैनल्स के फ्रंट और बैक को भी हमने ज्वाइंट कर लिया है इस तरीके से। अब हम साइड पैनल्स को ऐसे रखेंगे, ये देखें इस तरीके से ऐसे, और दोनों साइड से जॉइंट लेस के साथ जॉइंट कर देंगे इस तरीके से। तो साइड पैनल्स को इस तरीके से हमने जॉइंट कर लिया है। ये देखें फ्रंट और बैक साइड से। ठीक है, और इस तरीके से हमने स्लीव्स को भी तैयार कर लिया है। तमाम जॉइंट में हमने सीढ़ी लेस लगा दी है, डिज़ाइनिंग भी बन गई है और हमारी स्लीव्स भी रेडी हो चुकी हैं। अब हम एक और पट्टी लेंगे, इसको इस तरीके से हमने पूरे राउंड नेक में लगाना है और नीचे की तरफ फोल्ड करके तुरपाई कर देनी है। इसके बाद मैं फ़ाइनल लुक दिखाती हूँ। तो ये है हमारी शर्ट की फ़ाइनल लुक। बहुत ही प्यारी सी शर्ट बचे हुए पीसेस के साथ बन चुकी है। नीचे की तरफ से भी हमने ऐसे फोल्ड कर लिया है। तो आपको ये आइडिया कैसा लगा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कर दीजिए और अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा और मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखिएगा। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।